दोस्तों यह है लेनवो का नया स्मार्ट वाच जो इंडिया में लॉच हो चुका है यह है लेनवो स्मार्ट वाच इगो और इसकी कीमत है एक हजार नौसो निन्यान रुपे बहुत ही बड़िया प्राइस टैग है और यह जो स्मार्ट वाच है यह आपको तकरीबन 20 दिन का मैटर लाइफ देता है इस वीडियो में मैं इसकी अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ आपको इस प्रोड़क के फीचर और पर्फॉर्मंस के बार में बताऊंगा साथ में इस वाच का मैं गिववे भी कर रहा हूँ ऐसे चार वाचिस का गिववे तो गिववे में किस प्रकार से आप भाग ले सकते हैं और यह जो वाच है इसके फीचर क्या है और पर्फॉर्मंस क्या है जानने के लिए देखते रहिए नमस्का दोस्तों मैं हूँ गोगी और यह है लेनव वो इगो जो इंडिया में लौच चुका है और यह जो स्मार्ट वाच है यह बेसिकली जो ट्रेडिशनल स्मार्ट वाचे मार्केट में अवेलेबल है उनकी तरह तो नहीं दिखता है क्योंकि इसका जो डिस्प्ले है देख सकते हैं कि थोड़ा सा अलग किसम का है यह आपको एक sports watch available है market में उस प्रकार का लुक देता है तो चलिए सबसे पहले इसकी unboxing करते हैं देखते हैं कि box में हमें क्या-क्या मिलता है यह smart watch launch हो चुका है और यह flip card पर available होगा बहुत ही बढ़िया price stack के साथ में आता है एक हजार नौसो निन निन रुपे देख सकते हैं कि जो box packing है बहुत ही compact सी है चलिए इसे में खोल देता हूँ और देखते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या मिलता है box पर जो MRP price है वो 2,999 रुपे है लेकिन यह आपको 1,999 रुपे में मिल जाएगा box खोलते ही आपको यह smart watch दिख जाएगा लेनेवो इगो और यह देखिए इस प्रकार का दिखता है एक sports watch की तरह दिखता है फिलाल इसे में side में रख देता हूँ और box में आपको यह user manual मिलता है जिसमें आपको इस product के बारे में जानकारी मिल जाएगी QR code भी दिया हुआ है जैसे scan करते ही आप जो related applications है उसे download कर पाएंगे और आपको यह magnetic charging dock मिलता है जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया यह जो watch है एक sports watch की तरह दिखता है साधरन watch की तरह दिखता है लेकिन यह एक smart watch है यह काफी हलका है और इसकी build quality of finishing काफी बढ़िया है यह waterproof भी है 50 meters तक आप इसे पानी के अंदर ले जा सकते है इसका जो strap है यह silicon material से बना हुआ है और काफी comfortable भी है नीचे से यह जो smart watch है इस प्रकार का दिखता है देखें यह आपर दो charging points दिया हुआ है इसमें built-in heart rate sensor भी है और यह आपका continuous heart rate monitoring भी कर सकता है अगर आप side से देखें तो इतना slim नहीं है और आपको चार buttons भी मिलते हैं दो left side पर दो right side पर screen इस प्रकार का है यह साधरन किसम का screen है touch screen नहीं है जब कभी आपको इस smart watch को charge करना है तो जो charging dock दिया हुआ है उसे इस प्रकार से आपको charging points पर रखना है यह magnetic है और जब position सही होगा तो automatically चपक जाता है और यह जो end है इसे आपको smartphone का adapter या फिर laptop के USB ports में भी आप इसे दाल सकते हैं तो इसका display इस प्रकार का है आपको date, time दिख जाता है Bluetooth connectivity on है या off है उसके बारे में भी जानकारी मिल जाती है उपर वाला button ब्रिस्क करते ही आपको जो आपका fitness related activities है उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी और नीचे वाला जो button है उससे आप जो features है जैसा कि heart rate sensor इसे enable कर सकते हैं अब यह watch है आपके continuous heart rate monitoring कर सकता है फिलाल इसे मैं पहन लेता हूँ pulse rate काफी accurate लग रहा है और अब यह मेरा heart rate है उसे continuously monitoring कर रहा है यह देखिए यह on off button है जिसका उप्योग करके आप इस watch को on कर सकते हैं या फिर off कर सकते हैं और उपर वाला जो button है उसका उप्योग करके आप इसमें जो light है उसे on कर सकते हैं यह देखिए मैं अंधेरे में हूँ और जो उपर वाला button है left hand side वाला उसे मैंने प्रेस किया है और देख सकते हैं कि अंधेरे में भी आप जो display है उसे read कर पाएंगे लेकिन उसके लिए आपको light का button है उसे प्रेस करना पड़ेगा Lenovo Life application को आप अपने smartphone पर download कर लीजिया और उसके बाद में आपको devices में जाके यह जो smart watch है इसे आपको add करना है मैंने वो already कर दिया है तो अगर आपको device add करना है तो आप profile में जा सकते हैं और यहाँ पर देखिए add devices का option है मैंने already add कर दिया है इस application का उप्योग करके आप काफी चीज़े setup कर सकते हैं अगर कोई firmware update आया होगा तो उसे भी आप application के जरीए ही update कर पाएंगे आपको vibration alerts मिलेंगे यह देखिए मुझे call आ रहा है तो यहाँ पर vibrate भी हो रहा है और मुझे call का sign भी दिख रहा है watch पर इस watch पर simple सा display है और यह जो display है धूप में भी clearly visible है यह देखिए मैंने 4 km का walk किया था तो उसका यहाँ पर मुझे record मिल गया है और एकर इसकी अगर बात करें तो यह जो smart watch है आपको consistent results देता है यह smart watch आपके sleep activities, walking, कितना calories आपने burn किया हुआ है, कितना distance travel किया हुआ है, सारी की activities track कर सकता है, इस watch में microphone नहीं है, built-in GPS नहीं है, लेकिन अगर आप application का उपयोग करेंगे, तो smartphone का GPS application उपयोग करेंगा, उससे आपको बहुत accurate reading मिल जाएगा, यह देखे, यहाँ पर जो मेरा data record हुआ है, यह smartphone का उपयोग करके record हुआ है, और GPS का data भी यहाँ पर आपको मिल ज करके मैं जो time format है, उसे change कर पाऊं, यह watch waterproof है, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसे पानी में completely डुबा दिया है, और देख सकते हैं कि अभी भी यह काम कर रहा है, यह देखे, तो waterproof test इसने pass कर लिया है, वैसे तो जो smart watch है, यह आपके sleep activities को भी track कर सकता है, लेकिन देख सकत हैं कि यह काफी bulky size है, एक तरह से sports watch की तरह दिखता है, और इसे पहन कर सोना इतना comfortable नहीं होगा, वैसे market में आपको smart bands मिल जाते हैं, जो कि काफी comfortable हैं, अगर आप उसे पहन कर सोते हैं, तो आपको ज़्यादा तकलिफ नहीं होने वाली है, लेकिन इस प्रकार के smart watches, जो बलक आपको कुछ steps follow करने हैं, पहला यह कि आपको मेरे चैनल को follow करना है, ट्विटर पे भी आप मुझे follow कर सकते हैं, उसका जो details है मैंने screen पर दिया हुआ है, और आपको comments दिना है, मैं आपको एक सवाल पूछने वाला हूँ कि यह जो smart watch है, इसमें सबसे खास feature आपको कहा लगा उसके बार में आपको मुझे बताना है, comments के माधिम से, और मैं randomly चार comments सेलेक करने वाला हूँ, एक software का उप्योग करके, और जो सवाल मैंने पूछा हुआ है, उसका जवाब मुझे उस comment में मिलना चाहिए, मान लीजे, मैंने चार users को सेलेक किया हुआ है, उसमें से एक user ने क पताना है, comments के माधिम से, इस giveaway का जो results है, मैं 20 थारी को announce करने वाला हूँ, इसी comment के section में, तो 20 थारी को आप फिर से आ सकते हैं, और अगर चाहें तो ये वीडियो को फिर से देख सकते हैं, और देख सकते हैं कि कौन लोग जीच चुके हैं, तो दोस्तों ये है Lenovo Smartwatch Ego, जो इंडिया में launch हो चुका है, बहुत ही बढ़िया price tag के साथ में आता है, 1,999 रुपए, जहां से आप इसे खरीच सकते हैं, उसका link मैंने वीडियो description में दिया हुआ है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो इसे like कीजिए, share कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कीजिए, और जो ब